आप सबको नमस्कार। आज का यह संदेश अ, हमारे समर्थक और हमारे कार्यकर्ताओं के लिए है। अभी दस ही दिन बाकी है हमारे चुनाव के मतदान में और हमें यह दस दिन बहुत ही शांति, संयम और परिपक्वता से आगे बढ़ना है। पूरी मेहनत करनी है। चुनाव के और मतदान के आखिरी दिन तक और आखिरी मत डालने तक हमें हमारे लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते रहना है और हमें शांति बनाए रखनी है। पिछले दो दिन से हमारे विरोधी दलों द्वारा जिस तरह से सोशल मीडिया के ऊपर विवादित चीजें रखी जा रही है, पोस्ट रखी जा रही है, वो काफी दुर्भाग्यपूर्ण है। और हम यह समझते हैं कि हमारे जो स्वर्गस्थ मोहन भाई डेलकर है, उनके समर्थक, उनके चाहने वालों के लिए यह सुनना, यह पढ़ना काफी मुश्किल है और उनको क्रोध भी आता होगा। लेकिन हम यही बताना चाहते हैं कि ऐसी विवाद, ऐसे विवाद और ऐसा खौफ वही लोग पैदा करने की कोशिश करते हैं जो हार की ओर बढ़ रहे होते हैं। हम लोग जीत की ओर बढ़ रहे हैं, यह उनकी ऐसी हरकतें ही साबित कर रही है कि हम हमारे लक्ष्य की ओर सफलतापूर्वक आगे बढ़ रहे हैं। पिछले दो दिन से हम देख रहे हैं कि हमारे जो स्वर्गस्थ सांसद है श्री मोहन भाई एस डेलकर, उनको यहाँ के मतदारों ने, यहाँ की जनता ने सात बार चुनकर अपना प्रतिनिधित्व करने के लिए देश की संसद में भेजा है। ऐसे आदरणीय नेता और ऐसे सर्वमान्य नेता पर जिस तरह से बातें रखी जा रही है, जिस तरह से उनके ऊपर व्यक्तिगत हमले किए जा रहे हैं, जिस तरह से उनके परिवार पर हमले किए जा रहे हैं, वो भी तब जब आज वो हम, हमारे बीच नहीं है। ऐसे टाइम में इस तरह की जो हरकतें हैं वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। लेकिन हमारे समर्थक, हमारे कार्यकर्ताओं को इसमें शांति, संयम बनाए रखना है। हमारे मतदाता जो है, लाखों मतदाता है प्रदेश के, उनकी समझदारी पर हमको भरोसा रखना है। सारे मतदार काफी समझदार है। पिछले कई सालों से हर एक नेताओं को देखते आ रहे हैं, कौन नेता अपने हित को ज्यादा महत्व दे रहे हैं, कौन नेता और कौन ऐसा दल है जो अपने हितों को दरकिनार कर जनता की समस्याओं पे ज्यादा ध्यान दे रहे हैं, उनके लिए लड़ रहे हैं, उनके लिए संघर्ष कर रहे हैं। तो हमें हमारे मतदारों के ऊपर भी भरोसा रखना है, क्योंकि जो नेता पिछले सालों में जैसा काम करते आए हैं, चुनाव में अलग और चुनाव के बाद वो सिर्फ खामोश रहते हैं और अपने आप को सुरक्षित रखते हैं, अपने हितों को सुरक्षित रखते हैं। ऐसे नेता को, नेताओं को हमारी जनता काफी अच्छी तरह से जानती है। कौन किस अपने कौन से हित के लिए, अपने कौन से फायदे के लिए मोहन डेलकर को छोड़कर दूसरे दलों में गए हैं, वो सब जनता जानती है, बहुत ही बारीकी से जानती है। ऐसे में हमें हमारी जनता और हमारे मतदाताओं पे पूरा भरोसा रखना है। वो जो भी फैसला करेंगे, जैसा भी फैसला करेंगे, वो सही होगा और जो फैसला जनता करेगी उसका हम स्वीकार करेंगे।
हमारा जहां तक निर्वाचन आयोग है, हमारी पुलिस है, हमारे चुनाव आयोग के जो ऑब्जर्वर है, वो अब तक काफी तटस्थता से और निष्पक्षता निष्पक्षता से आगे बढ़ रहे हैं और हमें उनके ऊपर पूरा भरोसा रखना है। लेकिन हम उनसे यही आशा रखते हैं कि अब जब चुनाव के आखिरी दस दिन बाकी है और आने वाले दिनों में चार पांच दिन जब आखिरी बाकी रहेंगे तो बहुत महत्वपूर्ण रहेंगे। सब देख रहे हैं कि किस तरह से कौन से दल किस तरह से प्रचार कर रहे हैं, कितना पैसा डाला जा रहा है, कितनी उनके प्रचार प्रचार में कितनी चकाचौंध है, वो सब देख रहे हैं। कैसा धन बल का प्रयोग हो रहा है वो भी सब देख रहे हैं। तो हम हमारे चुनाव और निर्वाचन आयोग से यह आशा रखेंगे कि वो पिछले कुछ दिनों में, पिछले आखिरी दिनों में वो ऐसी व्यवस्था रखे कि हमारा एक एक मतदार अपनी इच्छा से बिना भय, बिना डर, बिना लालच के वो अपना मतदान कर सके। बाकी चाहे हर एक पक्ष, हर एक दल अपने अपने प्रचार के लिए मंत्रियां ला रहे हैं, बड़े बड़े फिल्म एक्टर ला रहे हैं, हमें इतना सोचना होगा, समझना होगा कि इनसे जो हमारे मतदाताओं ने जो एक निर्णय लिया है लिया है उससे उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लोग एंटरटेन करते हैं, सबको देखते हैं, मनोरंजन लेते हैं, उनकी बातें सुनते भी हैं, लेकिन लोग, हमारे मतदाता, हमारी जनता बहुत समझदार है, वो जमीनी वास्तविकता से पूरी तरह वाकिफ है, यहाँ की स्थानीय वास्तविकता से वा, वाकिफ है, यहाँ के स्थानीय नेताओं से वाकिफ है। हमें उनके ऊपर भरोसा रखना है और हमारी लक्ष्य की ओर आगे बढ़, बढ़, बढ़ते रहना है। फिर मैं एक बार सबसे हमारे खास तौर पर हमारे जो समर्थक है, हमारे जो कार्यकर्ता है, उनसे विनती करूंगा कि बिना किसी विवाद में पड़े, बिना किसी विवाद खड़ा किए, हमें सिर्फ शांति और संयम से आगे बढ़ते रहना है। हमारे निर्वाचन आयोग और पुलिस को हमें कायदे कानून की व्यवस्था बनाए रखने में पूरा सहयोग करना है और हमारे लक्ष्य की ओर हमें सफलता से आगे बढ़ते रहना है। आभार, thank you.